मैं अगली बड़ी खबर का रुख कर रही हूं। Rajasthan में कई शहरों में बारिश से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। तस्वीरें आपको देखना बहुत जरूरी है क्योंकि Rajasthan मतलब रेगिस्तानी राज्य, और वहां पर देखिए जरा बारिश से कैसा प्रदेश बेहाल नजर आ रहा है। Rajasthan का बूंदी बारिश मुसीबत बनकर बरसी। इसी से जुड़ी बड़ी खबर यह कि Rajasthan के बूंदी में बारिश से बुरा हाल है। बारिश के चलते सड़क पर सैलाब है। बारिश के पानी में गाड़ियां तक बहती हुई नजर आ रही हैं। लोगों के घरों में पानी घुस गया है। सड़क और घर दोनों के बीच का फासला खत्म हो गया है, फर्क नजर नहीं आ रहा है।
और दुकान लपालप हो चुके हैं।
सड़कें पानी पानी, सैलाब में देखिए कैसे गाड़ियां बहती हुई आपको नजर आएंगी। और सिर्फ टू व्हीलर्स नहीं है बल्कि बाकायदा कार्स तक बहती हुई, पानी का बहाव इतना तेज है उसमें नजर आ रही है।
के अंदर ये
और घरों में देखिए कैसे पानी भरा हुआ है, पूरे के पूरे मोहल्ले पानी में डूबे हुए हैं। ये देखिए सैलाब में गाड़ियां बहती हुई नजर आ रही हैं। तो ये तस्वीरें जो हैं वो Rajasthan की बूंदी की तस्वीरें आप देख रहे हैं। ये किसी पहाड़ी राज्य की तस्वीरें नहीं हैं बल्कि Rajasthan के बूंदी की ये तस्वीरें हैं जहां सड़क पर सैलाब है और पानी की रफ्तार देखिए जरा, ऐसा लग रहा है जैसे कोई बांध टूट गया हो और नदी जो है वो तेजी से बहती हुई रिहायशी इलाकों में घुस गई हो।
तंबू भी बाकी सभी मकान और दुकान लपालप हो चुके हैं। के अंदर ये
ये देखिए कैसे मोहल्लों में पानी तैरता हुआ नजर आ रहा है, लोगों के घरों में पानी भर गया है, घर डूबे हुए हैं लोगों के, हर तरफ पानी पानी। ये किसी मकान के भीतर की तस्वीरें आप देख रहे हैं। देखिए किस तरीके से पूरा फर्नीचर जो है वो पानी में तैरता हुआ नजर आ रहा है। एक महिला नजर आ रही है। घर में देखिए कैसे पानी भरा हुआ है।
तंबू भी बाकी सभी मकान और दुकान लपालप हो चुके हैं।
और सिर्फ ऐसा नहीं है कि बाहर के हिस्से में, आंगन में, हर तरफ घर के अंदर तक पानी भर गया है। अंदर के कमरों में भी पानी तैरता हुआ नजर आ रहा है। और Rajasthan से अब आपको गुजरात लेकर चलते हैं। वहां भी बारिश ने लोगों की परेशानी बहुत बढ़ा दी है। यहां का नवसारी इलाका है, बारिश से नदियां उफान पर नवसारी में तस्वीर देख रहे हैं आप। कहीं नदियों के पानी में गांव को जाने वाला जो रास्ता है वो पानी की वजह से कट चुका है। कहीं सड़क पर बहते सैलाब से लोगों को सड़क पार करने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बाकायदा प्रशासनिक अमला लगातार जुटा हुआ है। वहीं वलसाड़ की तस्वीर भी आप देख रहे हैं। बारिश के चलते लोगों की परेशानी बढ़ गई है, कई जगह बाढ़ जैसे हालात। ये तस्वीरें नवसारी की आपके सामने। सड़क पर इतना तेज पानी का बहाव है कि लोग पैदल भी इसे पार करने में डर रहे हैं और इसीलिए प्रशासनिक अमला जो है उसकी मदद यहां पर ली जा रही है।
तो ये दक्षिण गुजरात के इलाके हैं। देखिए किस तरीके से, जिस बात का मैं जिक्र कर रही थी कि प्रशासनिक अमले की मदद से पैदल जो लोग हैं वो यहाँ पर अब रास्ता पार करते हुए नजर आ रहे हैं। मजबूरी है लोगों की, रोजमर्रा की जिंदगी गुजारने के लिए काम पर जाना है उन्हें, और इसीलिए अपने बैग आप देख रहे हैं बहुत से लोगों के कंधे पर हैं, वो यहां से गुजरते हुए।
બસ એમ કપાતું જાય.
और ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, नवसारी गुजरात, सितम आसमानी और मुश्किल में जिंदगी। और अब ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये देखिए कहाँ की तस्वीर है, गुजरात की ही तस्वीर है।
ચલો,
किस इलाके की तस्वीर है?
વાડ વિસ્તારમાંથી પસાર થતી નજરે આવી રહી છે.
गुजरात के ही दक्षिणी इलाके की तस्वीर है।
આ પાણીનો વહેણ છે.
क्या हम रिपोर्ट सुना रहे हैं वहां से? हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे सहयोगी से हमारा संपर्क हो। फिलहाल आप देखिए किस तरीके से लोगों के घर के भीतर पानी भर रहा है और लोग जो हैं वो अंदर जो पानी भर रहा है उसको किसी तरीके से बाल्टी से, मग से बाहर निकालते हुए नजर आ रहे हैं। ये पूरा इलाका पानी पानी, सैलाब की सी स्थिति में इस समय दक्षिणी गुजरात का ये इलाका नजर आ रहा है। और अब ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये बिहार की तस्वीर है। बारिश से बिहार के कई इलाके बेहाल हैं। ये जो तस्वीर है वो बिहार के जहानाबाद की है। जहानाबाद के मिर्जापुर गांव, यहां फल्गु नदी के तेज बहाव की वजह से सड़क टूट गई है। देखिए किस तरीके से अंदर ही अंदर सड़क पूरी तरीके से कटी हुई नजर आ रही है। ये फल्गु नदी का तेज बहाव है जो अपने साथ नीचे से काटती हुई पूरी सड़क को ले गई है।